हेलो फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं sebi के एक नए अपडेट के बारे में। जी हां, sebi का एक और नया अपडेट आया है जो कि लागू भी हो गया है सात तारीख यानी शुक्रवार से। तो हम बात करेंगे क्या है ये नया अपडेट और इससे आपको क्या फायदा या नुकसान होने वाला है। इसके अलावा दोस्तों बात करेंगे आने वाले हफ्ते में जो कि आज से शुरू हो रहा है निफ्टी Bank nifty के क्या लेवल्स रहेंगे और अगर आपको ऑप्शन ट्रेडिंग करनी है तो कहां पे आप कॉल ले सकते हैं, कहां पे आप पुट ले सकते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा एक्यूरेट होगा वो लेवल। इसके अलावा हम बात करेंगे कहां पे निफ्टी का रेजिस्टेंस होने वाला है, कहां पे Bank nifty का रेजिस्टेंस होने वाला है और सपोर्ट होने वाला है। तो हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है हितेश सिंधु, मैं एक फुल टाइम ट्रेडर हूं और ये मेरा चैनल है Bambai Bull। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए तो प्लीज आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। आप लोग सब्सक्राइब करेंगे तो मार्केट से जुड़ा कोई भी अपडेट आप कभी भी मिस नहीं करेंगे। तो दोस्तों ज्यादा समय व्यर्थ ना करते हुए हम सीधा आते हैं पॉइंट की बात पर। पॉइंट की बात यह है कि sebi ने एक नया अपडेट जारी किया है, नया अपडेट एक निकाला है, शुक्रवार से ये लागू भी हो गया है। I am very sure आप में से जितने भी लोग रेगुलर ट्रेडिंग करते हैं, आपका जितना भी पैसा था बचा हुआ, जी हाँ, जितना भी पैसा था जो ट्रेडिंग में आपने नहीं लगा रखा, वो आपके अकाउंट में ट्रांसफर हो गया होगा। अगर आपको यकीन नहीं तो एक बार अपना अकाउंट लॉग इन करके देख लीजिए, आपको पता लग जाएगा कि आपके ट्रेडिंग अकाउंट में जितना भी कैश पड़ा था, मतलब जितना भी ऐसा पैसा था जिससे आपने शेयर खरीदे नहीं हुए हैं या पोजीशन नहीं बनाई हुई है, तो सारा पैसा आपके बैंक अकाउंट में आ गया है बिना आपके रिक्वेस्ट किए ही। तो क्या है दोस्तों ये अपडेट? अपडेट ये है कि जितना भी पैसा, जितना भी कैश आपके डीमैट अकाउंट में है, कैश का मतलब ये दोस्तों, मान लीजिए एक लाख बीस हजार आपके अकाउंट में है, एक लाख के आपने शेयर खरीद रखे हैं और बीस हजार आपके अकाउंट में है जो कि विड्रॉ हो सकता है। तो बिना आपके रिक्वेस्ट किए ही ऑटोमेटिकली महीने के पहले शुक्रवार को वो पैसा आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा। कौन से बैंक अकाउंट में? उस बैंक अकाउंट में जो भी बैंक अकाउंट आपने अपडेट कर रखा है अपने ट्रेडिंग अकाउंट में, और ये होगा महीने के हर पहले शुक्रवार को। अब आप कहेंगे ये तो बहुत इनकन्वीनियंट है, बहुत समस्या है, ये तो बार बार क्यों मुझे पैसा ट्रांसफर करना पड़ेगा अपने अकाउंट में, ऐसा क्यों हो रहा है? देखिए दो मुख्य कारण है दोस्तों इसके। सबसे पहला कारण ये है कि गवर्नमेंट ने देखा, sebi ने देखा है पहले भी कि जो ब्रोकर्स होते हैं, कई बार ऐसा देखा गया है कि वो आपके पैसे का दुरुपयोग करते हैं, आपके पैसे का यूज़ करते हैं। जी हाँ, मान लीजिए आप तो ट्रेडिंग कर नहीं रहे हैं अपने अकाउंट में और वो आपके पैसे को यूज़ कर लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर किसी ब्रोकर के एक हज़ार कस्टमर हैं, एक हज़ार डीमैट अकाउंट हैं और हर डीमैट अकाउंट में अगर एक हज़ार रुपया पड़ा हुआ है तो आप सोच के देखिए दस लाख रुपया उसके पास हो जाता है, जिसका वो बहुत आसानी से उपयोग कर सकता है। एक तो चीज़ हुई ये, इस चीज़ से बचने के लिए sebi ने ये रूल मैंडेटरी किया कि भाई जितना भी पैसा बचा होगा वो ऑटोमेटिकली आपके अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा। नंबर दो, नंबर दो देखिए, आप एक खुद सोच के देखिए इस चीज़ को भगवान ना करे अगर किसी के साथ कोई भी मिसहैपनिंग हो जाती है, कोई भी इंसान है, मान लीजिए मैं ही हूँ, मेरे अकाउंट में लाखों रुपया पड़ा रहता है डीमैट अकाउंट में, अगर मुझे कल को कुछ हो जाए तो वो पैसा वहीं पे रखा रह जाएगा। हो सकता है मेरे किसी फैमिली मेम्बर को ना पता हो कि मेरे डीमैट अकाउंट में कितना पैसा है, तो अगर उनको पता ही नहीं होगा तो वो उसको अप्लाई करके निकाल ही नहीं पाएंगे। तो इस केस में क्या होगा दोस्तों, ऑटोमेटिकली मेरा पैसा मेरे बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएगा और जिसको भी वो चाहिए, यानी मेरे किसी भी फैमिली मेम्बर को अगर उसका इस्तेमाल करना है तो वो उसका इस्तेमाल कर पाएगा। तो ये दो मुख्य कारण हैं जिसकी वजह से नया रूल निकाला गया है। अब इसकी डिटेल्स क्या है दोस्तों, इसकी डिटेल्स ये है कि आपके पास दो ऑप्शन है। या तो आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि 30 दिन के अंदर, यानी एक महीने के अंदर, हर महीने पहले शुक्रवार को आपका पैसा आपके अकाउंट के अंदर आ जाए। अगर आप एक महीने में नहीं चाहते तो ऑटोमेटिकली 3 महीने के अंदर आपके पास ये पैसा आ जाएगा। या तो आप एक महीना सेलेक्ट कर लीजिए, एक महीना सेलेक्ट नहीं करना तो 3 महीने आप सेलेक्ट कर सकते हैं। 3 महीने के अंदर आपका पैसा, मतलब तीसरे महीने के पहले शुक्रवार के दिन ये पैसा आपके अकाउंट के अंदर आ जाएगा। माफ कीजिए, शुक्रवार को नहीं आएगा, शुक्रवार को ये ट्रांजैक्ट हो जाएगा, शनिवार के दिन आपके अकाउंट में रिफ्लेक्ट हो जाएगा, आपके पास मैसेज आ जाएगा, आपको अपने अकाउंट के अंदर ये पैसा दिखाई देने लग जाएगा। तो जैसा मैंने बताया, दो चॉइसेस हैं, या तो एक महीना कर लीजिए या 3 महीने कर लीजिए। दूसरी चीज दोस्तों, ये सबके लिए मैंडेटरी है, इसमें कोई एक्सेप्शन नहीं है, सबके ऊपर ये लागू होगा, ऑटोमेटिकली ये लागू हो जाएगा। अगर आप कोई चॉइस नहीं भी करेंगे तो आपके ब्रोकर के ऊपर डिपेंड करता है, वो एक महीने में ट्रांसफर करे या 3 महीने में ट्रांसफर करे, लेकिन ट्रांसफर करना ही होगा। अगली बात, अगली बात ये दोस्तों कि अगर आप इंट्राडे ट्रेडिंग करने वाले हैं, अगर आप इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं रेगुलर, तो आपको अपना अकाउंट देखना पड़ेगा। देखना क्यों पड़ेगा दोस्तों, क्योंकि जैसे शुक्रवार को तो पैसा चला जाएगा, अब सोमवार को अगर आपको ट्रेडिंग करनी है इंट्राडे तो आपके अकाउंट में पैसा होना चाहिए, लेकिन पैसा आपके अकाउंट में होगा नहीं। तो आपको इस बात का भी ध्यान रखना पड़ेगा कि अगर शुक्रवार को पूरा पैसा आपके अकाउंट में आ जाता है तो शनिवार के दिन, या शनिवार को आ जाता है तो शनिवार के दिन वापस आप इसको वापस ट्रांसफर कर लीजिए अपने ट्रेडिंग अकाउंट में, अगर आपको सोमवार के दिन ट्रेडिंग करनी है तो। क्योंकि ये भी देखा गया काफ़ी सारे ब्रोकर के साथ कि आपको मंडे को ट्रेडिंग करनी है, आप पैसा ट्रांसफर करते हैं लेकिन उसी टाइम वो पैसा रिफ्लेक्ट नहीं करता है, तो आपका ट्रेडिंग वाला दिन उस दिन हो जाएगा खराब। इसलिए ये चीज़ भी आपको नज़र में रखनी है कि पैसा अगर नहीं है तो उसको वापस आप ट्रांसफर कर लीजिए अपने अकाउंट के अंदर। दोस्तों ये तो हुई अपडेट की बात। आइए अब एक नज़र डालते हैं डेटा के ऊपर। निफ्टी, Bank nifty का क्या डेटा है, कहाँ पे रेजिस्टेंस है, कहाँ पे सपोर्ट है, वो सब देख लेते हैं, कहाँ पे पोजीशन बना सकते हैं, वो सब हम आइए एक बार समझ लेते हैं दोस्तों। तो आइए सबसे पहले देखते हैं निफ्टी के लेवल्स। अगर आप निफ्टी को देखेंगे तो निफ्टी 17,300 से ऊपर जाकर बंद हुआ। अगर हम रेजिस्टेंस की बात करें दोस्तों तो 17,400 के आसपास बहुत तगड़ा रेजिस्टेंस है, जिसको निफ्टी के लिए पार करना बहुत मुश्किल होगा। और जिस तरह की मार्केट स्थिति मुझे दिखाई दे रही है, डेफिनेटली 100-150 पॉइंट निफ्टी नीचे खुल सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। तो अगर फिर भी अगर सत्रह चार सौ के आसपास जाए या सत्रह चार सौ थोड़ा ऊपर जाए तो वहां पे आप एक पुट ले सकते हैं अगर आप पुट लेना चाहें तो। अगर सपोर्ट की मैं बात करूं दोस्तों तो सपोर्ट देखिए सोलह आठ सौ पे है, सोलह सात सौ का आप कॉल लेके जा सकते हैं अगर सोलह आठ सौ से थोड़ा नीचे निफ्टी मिल जाए आपको तो। ओवरऑल पोजीशन की अगर आप बात करेंगे, देखिए मेरा व्यू निफ्टी को लेकर नेगेटिव है। जिस तरह की ग्लोबल क्यूज आ रही हैं, मुझे नहीं लगता निफ्टी आसानी से इस साल नया हाई बना पाएगा। तो दोबारा से मैं बता दूं दोस्तों कि मुझे थोड़ा मुश्किल लग रहा है निफ्टी का पॉजिटिव होना, तो डेफिनेटली आप अगर पुट की पोजीशन लेके जाएंगे या इंट्राडे के लिए लेंगे तो वो आपके लिए फायदेमंद होगी दोस्तों। ये तो बात हुई आपकी निफ्टी की। अगर हम Bank nifty पे जाके देखें तो Bank nifty पे रेजिस्टेंस थोड़ा सा ज़्यादा है, देखेंगे तो थोड़ा बड़ा रेजिस्टेंस है उनतालीस हज़ार पाँच सौ पे, उनतालीस पाँच सौ के आसपास एक तगड़ा रेजिस्टेंस है जिसको निफ्टी आसानी से पार नहीं कर पाएगा। सपोर्ट की बात करें तो सैंतीस पाँच सौ पे लगभग दो हज़ार पॉइंट नीचे। अब आप कहेंगे कि इतना ज़्यादा मैंने गैप क्यों दिया, क्योंकि आपने भी देखा होगा दोस्तों एक दिन में निफ्टी के लिए हज़ार पॉइंट ऊपर नीचे होना कोई भी बड़ी बात नहीं रह गई है Bank nifty के लिए। तो इसीलिए मेरे डेटा के अनुसार जो सपोर्ट आ रहा है वो सैंतीस पाँच सौ का आ रहा है और रेजिस्टेंस आ रहा है उनतालीस पाँच सौ का। अगर आपको पुट लेना है तो उनतालीस सात सौ का आप पुट लेके जा सकते हैं जब भी उनतालीस पाँच सौ के आसपास Bank nifty आए, और सपोर्ट सैंतीस पाँच सौ पे, सैंतीस पाँच सौ के आसपास आए तो सैंतीस तीन सौ का आप कॉल लेके जा सकते हैं अगर आपको कॉल या पुट में पोजीशन बनानी है तो इंट्राडे के लिए दोस्तों। अब अगर हम ऑप्शन चेन को देखें दोस्तों, ऑप्शन चेन में हम जाके देखें कहाँ पे सपोर्ट है तो देखते हैं कि ये सही है कि नहीं है। अब देखिए सोलह आठ सौ, सोलह आठ सौ पे अगर आप देखेंगे, अगर मैं देखूं यहाँ पे तो चौंसठ हज़ार कॉन्ट्रैक्ट है, चौंसठ हज़ार का ओपन इंटरेस्ट है जो कि बहुत तगड़ी सपोर्ट इसको दे रहा है। और मेरा यकीन मानिए एक दो दिन के अंदर ये जो चौंसठ हज़ार है ये बढ़ के तकरीबन अस्सी नब्बे लाख हो जाएगा सोमवार या मंगलवार के दिन, जिस तरह की मार्केट रहने वाली है। और इसके आगे का हम रेजिस्टेंस देखेंगे, सपोर्ट देखेंगे तो सत्रह हज़ार पे अच्छा खासा एक सपोर्ट है, छियासी हज़ार कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पे भी हैं, सत्रह हज़ार एक सौ पे तिरपन हज़ार कॉन्ट्रैक्ट हैं और सत्रह हज़ार दो सौ पे अड़सठ हज़ार। सबसे पहला रेजिस्टेंस जो कि मुझे लगता है सोमवार के दिन टूट सकता है वो है सत्रह हज़ार दो सौ का, अड़सठ हज़ार कॉन्ट्रैक्ट हैं, तो ये सारे कॉन्ट्रैक्ट नीचे शिफ्ट हो जाएंगे, सोलह आठ सौ के आसपास जाके ये शिफ्ट हो जाएंगे। अगर हम कॉल्स का डेटा देखूँ, कॉल्स कहाँ पे ज़्यादा बिकी हुई हैं जिसको ऊपर की तरफ शायद ना तोड़ पाए निफ्टी, तो हम देखेंगे कि सत्रह हज़ार तीन सौ, सत्रह हज़ार तीन सौ पे पैंसठ हज़ार कॉल बिकी हुई है, सत्रह हज़ार चार सौ, सत्रह हज़ार चार सौ पे बयासी हज़ार, जैसा मैंने बताया था कि सत्रह हज़ार चार सौ पे एक रेजिस्टेंस है तो बयासी हज़ार कॉल बिकी हुई है सत्रह चार सौ के पास, बयासी हज़ार कॉन्ट्रैक्ट हैं जो नहीं चाहते कि निफ्टी सत्रह चार सौ को पार करे, तो ये एक मेजर रेजिस्टेंस साबित होगा इस हफ्ते के अंदर। दोस्तों
तो I hope दोस्तों आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर लीजिए। कोई भी आपके क्वेश्चन है, कोई भी आपके सवाल हैं अपडेट को लेके,
या निफ्टी के लेवल्स को लेके या किसी भी शेयर को लेके, तो डेफिनेटली आप मुझसे पूछ सकते हैं। कमेंट सेक्शन में आप मुझसे क्वेश्चन कर सकते हैं, 24 घंटे के अंदर आपके क्वेश्चन का रिप्लाई दिया जाएगा। तो मिलेंगे दोस्तों मेरे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, सत श्री अकाल, खुदा हाफिज और जय हिंद।